Hello everyone, welcome back to our channel Bioverse, the universe of biology. तो आज के हमारे टॉपिक है डीएनए Fingerprinting। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि डीएनए क्या है। डीएनए जो है रिप्रेजेंट करता है blueprint of the human genetic makeup, ठीक है। मतलब कि एक ऑर्गेनिज्म जो है उसका जो जेनेटिक मेकअप है उसकी यूनिट या फिर उसका जो ब्लूप्रिंट होता है, मतलब सबसे बेसिक लेवल पे जो स्ट्रक्चर होती है वो किसके द्वारा रिप्रेजेंट होती है, डीएनए के द्वारा, ठीक है। It exist in virtually every cell of the human body and differs in its sequence of nucleotide, ठीक है। जैसे हम जानते हैं कि डीएनए जो होता है वो हर एक ऑर्गेनिज्म के हर एक सेल में एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पे अगर सब में डीएनए एग्जिस्ट करता है और हमें डीएनए के बेसिस पे अगर लोगों को अलग करना है, इसका मतलब कि डीएनए के सीक्वेंस में जो है कुछ वेरिएशन present होगा, ठीक है। मतलब ये डीएनए, जैसे पर्सन ए का जो डीएनए सीक्वेंस है और पर्सन बी का जो डीएनए सीक्वेंस है, इन दोनों डीएनए सीक्वेंसेस में कुछ वेरिएशन होगा या मतलब कुछ डिफरेंसेस होंगे जिनके बेसिस पे हम ये बता सकते हैं कि ये पर्सन ए का है और ये पर्सन बी का है, ठीक है। डीएनए इज 99.9% आइडेंटिकल। जो डीएनए सीक्वेंसेस होते हैं ह्यूमंस में वो 99.9% आइडेंटिकल होते हैं, लेकिन 0.1% का जो वेरिएशन है, ठीक है, इसके बेसिस पे ही हम डीएनए के बेस पे, अ, पर्सन को अलग-अलग करते हैं या फिर इंडिविजुअलिटी जो आती है वो 0.1% वेरिएशन की वजह से ही आती है। जो डीएनए Fingerprinting होता है इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल कहाँ होता है, फॉरेंसिक साइंस में, ठीक है। फॉरेंसिक साइंस में होता है अक्सर क्रिमिनल्स को पकड़ने के लिए या फिर पैटर्निटी टेस्ट, मतलब कि कौन किसकी पिता है कौन किसकी माता है ये पता करने के लिए अक्सर ये टेस्ट होते हैं। तो ये जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्निक है और इसका बहुत ही वाइड एप्लीकेशन है। इसकी वजह से जो क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन है बहुत ईजी हो गया है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि जो डीएनए Fingerprinting है वो किस पार्ट पे बेस्ड है, ठीक है, डीएनए के किस पार्ट पे बेस्ड है और ह्यूमन बॉडी का कौन-कौन सा ऐसा तत्व है जहाँ से आप डीएनए जो है एक्सट्रैक्ट आराम से कर सकते हैं। ऐसे तो सारे सेल में present है, लेकिन कुछ ऐसे सेल्स हैं जहाँ से डीएनए एक्सट्रैक्शन बहुत आसान है या वहाँ पर मतलब ईजिली आपका डीएनए एक्सट्रैक्ट हो जाता है। तो चलिए पहले देखते हैं कि जो डीएनए का स्ट्रक्चर होता है उसमें कौन सा पार्ट होता है जिसको डीएनए Fingerprinting में इस्तेमाल किया जाता है। तो जैसे हम सब जानते हैं कि डीएनए के अंदर दो चीज़ें होती हैं, एक होता है एक्सॉन और एक होता है इंट्रॉन, ठीक है। तो जो एक्सॉन सीक्वेंसेस होते हैं ये क्या करते हैं, ये प्रोटीन को कोड करते हैं, ठीक है, ये प्रोटीन को कोड करते हैं।
और जो इंट्रॉन्स होते हैं ये कोई कोडिंग नहीं करते, ठीक है, मतलब ये जो है रेपिटेटिव सीक्वेंसेस होते हैं, मतलब ये कई बार रिपीट होते हैं। और ये, अ, एक्सॉन्स जो होते हैं वो यूनिक सीक्वेंसेस होते हैं। तो जो डीएनए Fingerprinting की टेक्निक होती है वो बेसिकली इंट्रॉन को जो है इस्तेमाल में लाती है, ठीक है, क्योंकि एक्सॉन्स जो होते हैं वो बहुत ही कंजर्व्ड होते हैं। इसलिए जब अगर कोई चीज़ कंजर्व्ड है मतलब कि वो बहुत ही सालों से इवोल्यूशन के दौरान वो अपना वही स्ट्रक्चर या वही सीक्वेंस मेंटेन किए हुए है, तो अगर कोई चीज़ बहुत कंजर्व्ड है तो उसके अंदर वेरिएशन आना पॉसिबल नहीं है, ठीक है, वेरिएशन आना पॉसिबल नहीं है। तो अगर वेरिएशन नहीं होगा तो आपका जो है, अ, जो है डिफ्रेंशिएशन कैसे हो पाएगा डीएनए के बेस पे, वो भी नहीं हो पाएगा। इसलिए हम किसको लेते हैं, इंट्रॉन्स को लेते हैं, क्योंकि इंट्रॉन्स में कंजर्व्ड रीजन कम होते हैं और वेरिएशन ज़्यादा होता है। एक बार इसे समझेंगे। देखिए ये आपका एक्सॉन हो गया, ये आपका इंट्रॉन हो गया, ठीक है, ये आपका कंजर्व्ड हो, रीजन हो गया, ये आपका वेरिएशन हो गया। तो एक्सॉन में क्या होता है, एक्सॉन में जो होता है कंजर्व्ड रीजन हाई होते हैं और वेरिएशन लो होते हैं, और इंट्रॉन में क्या होता है, कंजर्व्ड रीजन लो होते हैं और वेरिएशन हाई होता है, ठीक है। आप कंजर्व्ड रीजन को ये समझ लीजिए सिमिलर रीजन, मतलब ये एक इंडिविजुअल से दूसरे इंडिविजुअल में कॉमन रहेंगे ये, और ये इंट्रॉन्स जो वेरिएशन को आप समझ लीजिए कि एक इंडिविजुअल से दूसरे इंडिविजुअल में डिफरेंट रहेंगे, ठीक है। तो अगर आपको डिफरेंस करना तो आपको डिफरेंट वाला प्रॉपर्टी ही लेना पड़ेगा। जो इंट्रॉन्स होते हैं नॉन कोडिंग सीक्वेंसेस होते हैं और इनके अंदर रेपिटेटिव न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस पाए जाते हैं। जैसे मान लीजिए, देखिए ऐसे ऐसे रेपिटेशन होगा सीक्वेंसेस का, कोई भी रेपिटेशन हो सकता है, कोई भी बेस का रेपिटेशन हो सकता है, या फिर दो सीक्वेंसेस का रेपिटेशन, मतलब एक ऐसा, अ, सिस्टम समझिए जहाँ पर बार-बार सीक्वेंसेस रिपीट हो रहे हैं, एक ऐसा रीजन है डीएनए का। These sequences show high level of polymorphism in all kind of tissues, as a result of which they prove to be very useful in forensic studies. अब देखिए यहाँ पर ये टर्म आ रहा है पॉलीमॉर्फिज्म। पॉलीमॉर्फिज्म मतलब क्या होता है पहले हमें ये समझना पड़ेगा। तो इस वर्ड को तोड़ते हैं, ये वर्ड बनता है पॉली और मॉर्फोलॉजी, आप समझ सकते हैं इसको। तो पॉली मतलब हो गया मल्टीपल, ठीक है, और मॉर्फोलॉजी मतलब हमें पता है स्ट्रक्चर या आउटर अपीयरेंस। तो यहाँ पर इंट्रॉन के बहुत सारे जो है अल्टरनेटिव स्ट्रक्चर्स present हैं, मल्टीपल स्ट्रक्चर्स present हैं, और उन्हीं का इस्तेमाल करके आप डीएनए Fingerprinting को परफॉर्म करते हो। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए ये डीएनए हो गया आपका, डीएनए का स्ट्रक्चर हो गया। यहाँ पर आपका एक्सॉन है और इंट्रॉन है, एक्सॉन है, इंट्रॉन है। तो जो एक्सॉन है आपका वो है कोडिंग रीजन, और जो इंट्रॉन्स है वो आपका नॉन कोडिंग रीजन है। तो आपको क्या करना है, आपको इन नॉन कोडिंग रीजन्स को ही यहाँ पर यूटिलाइज करना है, ठीक है। इन नॉन कोडिंग रीजन्स को आपको यूटिलाइज करना है और यहीं से आपकी डीएनए Fingerprinting होती है।
तो ये हमारा बेसिक हो गया कि डीएनए के किस स्ट्रक्चर से डीएनए Fingerprinting का लेना देना है, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं, हम देखते हैं कि डीएनए टाइपिंग, डीएनए प्रोफाइलिंग, ये सब डीएनए Fingerprinting को ही कहा जाता है, ठीक है। तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। DNA fingerprinting is also known as DNA typing, DNA profiling, ठीक है। और देखिए ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो डीएनए फिंगरप्रिंट होता है, ठीक है, वो हर एक इंडिविजुअल का यूनिक होता है। मतलब इतने बिलियन पॉपुलेशन है लेकिन उसमें सबका डीएनए जो फिंगरप्रिंट है वो एक दूसरे से डिफर करता है। किन्हीं दो लोगों का डीएनए फिंगरप्रिंट सेम नहीं हो सकता अनलेस वो क्या हो, आइडेंटिकल ट्विंस हो, ठीक है। अगर वो आइडेंटिकल ट्विंस हैं तो उनका डीएनए सेम रहेगा, डीएनए फिंगरप्रिंट सेम रहेगा। लेकिन और किसी भी केस में दो डीएनए जो फिंगरप्रिंट्स हैं दो पर्सन के, वो इक्वल नहीं हो सकते। इसी के बेसिस पे तो आप आइडेंटिफिकेशन करते हैं। अगर मान लीजिए कोई क्रिमिनल है, अगर दो लोगों का डीएनए उसी तरह का रहेगा तो आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि दोनों में से क्रिमिनल कौन है? ओके, तो ये हो गया बेसिक्स ऑफ डीएनए Fingerprinting. अब देखते हैं ह्यूमन में वो कौन-कौन से सैंपल्स हैं जहाँ से आप अच्छे से डीएनए एनालाइज कर सकते हैं। Blood, semen, saliva, urine, hair, buccal cells, यहाँ पर जो आपके गाल के सेल्स होते हैं अंदर की तरफ से, और भी कोई टिश्यू या बोन कुछ भी मतलब आपके शरीर का मिले तो आप उससे डीएनए निकाल सकते हैं। लेकिन ये जो यहाँ पर स्पेसिफिक सेल्स मेंशन किए हैं इनसे आसानी से डीएनए जो है आपका एनालाइज करने के लिए आइसोलेट हो जाता है, ठीक है। अब वो इंसान से मिलते हैं जिन्होंने ये डीएनए Fingerprinting की टेक्निक को जो है डेवलप किया। Geneticist Alec J. Jeffrey from the University of Leicester in Great Britain first discovered that there are certain patterns of genetic material that are unique to almost every individual. He called these patterns repetitive DNA sequences or mini satellites. तो पहली बार जो है एलेक जे जॉफ्री ने ये बात जानी थी कि कुछ ऐसे सीक्वेंसेस होते हैं जो हर एक इंडिविजुअल में यूनिक होते हैं और उन सीक्वेंसेस को इन्होंने क्या नाम दिया, रेपिटेटिव डीएनए सीक्वेंसेस या फिर मिनी सैटेलाइट। अब देखिए डीएनए जब आपने आइसोलेट कर लिया तो बहुत सारे तरीके हैं जिसकी मदद से आप डीएनए को एनालाइज कर सकते हैं। एनालाइज करना क्या हुआ, एनालाइज करना मतलब कि उसको आप देख सकते हैं कि उसका साइज क्या है या फिर मतलब उसकी प्रॉपर्टीज़ पे काम कर सकते हैं। लेकिन अब देखिए मान लिया, मान लीजिए आपने एक डीएनए को, एक डीएनए को आपने आइसोलेट किया, ठीक है, मान लीजिए ये दस केबी का डीएनए है, दस सीक्वेंसेस का, सॉरी दस न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस का, तो आपके पास ये अगर आप इस पर वर्क कर रहे हैं तो चांसेस हैं कि आपसे मान लीजिए पहली बार में नहीं हो पाया या फिर किसी भी तरह से ये सैंपल डैमेज हो गया, तो आपका जो है एक्सपेरिमेंट फेल हो गया या फिर आपने जिस पर्पज़ के लिए करने का सोचा तो फेल हो गया, तो इसका क्या इलाज है? अगर आपके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो है आपको सेव करना होता है तो आप क्या करते हैं, इसकी फोटोकॉपी निकालते हैं। उसी तरह से हम पॉलीमरेज चेन रिएक्शन परफॉर्म करके इस डीएनए की कई सारी कॉपीज़ निकालेंगे, जिससे हमारे पास लिमिटेड सोर्स ना रहे कि नहीं हमें इसी इतने डीएनए में पूरा परफॉर्म करना है, ठीक है, ईजी के लिए। तो यहाँ पे दिया है कि in some cases there is not enough DNA to directly evaluate it. If this occurs, a technique called the polymerase chain reaction is used to amplify the genomic DNA from sample. इसके बारे में हमने पिछले लेक्चर्स में पहले से डिस्कस किया हुआ है कि पीसीआर क्या है, जीन एम्पलीफिकेशन क्या है, ठीक है। This process allows a scientist to amplify a specific sequence of DNA in the genome exponentially so that it is in large enough quantities to be analyzed, ठीक है। तो वही बात है, अगर आपके पास छोटी क्वांटिटी में डीएनए है तो आप उसको पीसीआर की मदद से जो है एम्पलीफाई कर देंगे, मतलब उसका जो है अमाउंट इंक्रीज कर देंगे। और जब इनफ डीएनए रहेगा तो आप आराम से जो है सैंपल को एनालाइज कर पाएंगे बिना किसी जो है दिक्कत के। तो जब आपका डीएनए एम्पलीफाई हो गया, फिर आपने क्या किया, आप उसको रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएजेस जो कि होती हैं डीएनए को कट करने वाली एंजाइम्स, उन्हें मॉलिक्यूलर सीजर कहते हैं, उनकी मदद से आप स्पेसिफिक रिकग्निशन सीक्वेंसेस को कट करेंगे। इसके बाद जब कट हो जाएगा तो फिर डिफरेंट पैटर्न में जो है फ्रेगमेंट्स जो आपको मिलेंगे उनके डिफरेंट पैटर्न आप बनाएंगे, और ये डिफरेंट पैटर्न हर एक इंडिविजुअल का अलग-अलग रहता है। तो चलिए पहले अच्छे से इसका प्रोसेस समझते हैं कि इसका प्रोसीजर है क्या। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि the original fingerprinting procedure uses variable number tandem repeat, V N T R या फिर टेंडम रिपीट, जो कि क्या होते हैं, ये बेसिकली क्या है, कुछ नहीं है, रेपिटेटिव डीएनए सीक्वेंसेस हैं। उन्हीं को हमने क्या कहा है, variable number tandem repeat, variable number tandem repeat या फिर टेंडम रिपीट। ये जो है ये पूरे आपका जो इंट्रॉन है वहाँ पर ये रेपिटेटिव डीएनए सीक्वेंसेस फैले हुए होते हैं, ठीक है। और इस कहाँ कितने पैटर्न पे फैले हैं, कितनी लेंथ है, और ये जो सीक्वेंसेस किस तरह से अरेंज है, ये हर एक इंडिविजुअल में यूनिक होता है। तो इसी को आप जो है मतलब एनालाइज करके जान सकते हैं कि क्या है पैटर्न इसका। अब देखते हैं कि differences in the length of tandem repeat could be as a result of unequal crossing over during meiosis. तो जो ये अलग-अलग लेंथ होती है टेंडम रिपीट्स की, इसका रीज़न क्या है, unequal crossing over during meiosis, ठीक है। DNA fingerprinting technique is based on the DNA polymorphism, मतलब कि अलग-अलग जो उसका शेप और स्ट्रक्चर है उसी लेंथ के डिफरेंसेस के बेस पे आपका पूरा डीएनए फिंगरप्रिंटिंग जो है बेस्ड है। DNA sample from the crime scene and the suspect DNA can be collected followed by amplifying the DNA using PCR technique. PCR technique से हमने डीएनए को एम्पलीफाई कर लिया।
उसके बाद में जब आपकी मल्टीपल कॉपीज डीएनए की जो है प्रिपेयर हो गई हैं, उसके बाद में डीएनए को डाइजेस्ट किया जाएगा रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से। Due to the dissimilarity of DNA repeat among individual, each individual will generate different sizes of the fragment after the restriction digestion. अब देखिए यहाँ पर देखिए, आप ध्यान से समझिए, जैसे ये आपका डीएनए है, ठीक है, ये ए डीएनए है और ये बी है, मतलब ये पर्सन ए का डीएनए, पर्सन बी का डीएनए है। अब पर्सन ए के डीएनए में जो रेस्ट्रिक्शन साइट्स है वो यहाँ पर present है, यहाँ पर present है, यहाँ पर present है और यहाँ पर present है, ठीक है। और पर्सन बी में जो रेस्ट्रिक्शन साइट्स हैं वो कहाँ पर present है, यहाँ पर present है, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर, ठीक है। चार रेस्ट्रिक्शन साइट ए में, चार रेस्ट्रिक्शन साइट बी में। अब जब रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस आकर इस एंजाइम को मतलब कट करेगा, इनके डीएनए को कट करेगा, तो क्या होगा अल्टीमेटली? तो होगा ये कि जो आपका ये ए पर्सन वाला है उसमें क्या फ्रेगमेंट मिलेगा आपको, ये मिलेगा, फिर एक छोटा सा मिलेगा यहाँ पे ये वाला फ्रेगमेंट, फिर ये मिलेगा, ठीक है, और फिर एक ये मिलेगा। ये पैटर्न आपको मिलेगा किसके लिए, पर्सन ए के लिए। अब पर्सन बी में देखते हैं, पर्सन बी में आपको ऑलमोस्ट इक्वल चार पैटर्न मिलेंगे पर्सन बी में। तो ये देख, आप देख रहे हैं ये पैटर्न में डिफरेंस देख रहे हैं आप, तो ये पैटर्न में डिफरेंस किसके ऊपर बेस है कि कितना लंबा उसका जो रिपीट है वो है, ठीक है। अब हम अच्छे से देखते हैं एक एक करके कि हर एक स्टेप का नाम क्या है और उसमें परफॉर्मेंस क्या होती है। तो जो डीएनए Fingerprinting होता है उसमें मेनली सिक्स स्टेप होता है। Extraction of the DNA, cutting of the DNA using an enzyme, separating the DNA fragment on a gel, इसी को हम जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस भी कहते हैं, transferring the DNA onto paper, adding the radioactive probe, setting up the X-ray film. यहाँ तक देखिए आपने पैटर्न फॉर्म कर लिया, ठीक है, डीएनए का पैटर्न आपने यहाँ फॉर्म कर लिया। और ये जो तीन स्टेप दिया है ये आप ऑब्जर्व करने के लिए करते हैं। जैसे आप पैटर्न तो फॉर्म हो गया, लेकिन आप उसे देखेंगे कैसे कि पैटर्न फॉर्म हो गया। ऑब्जर्व आपके पास कुछ एक, जो है, सबूत होना चाहिए ना, आपके पास कुछ कॉपी होनी चाहिए उसकी, कुछ आपके पास होना चाहिए जिससे आप दूसरों को दिखा सकें कि हाँ पैटर्न ये फॉलो हुआ है। तो ये जो है ये एक्सरे फिल्म बनाते हैं, ये इसका प्रोसेस है। जो मेन पैटर्न फॉर्मेशन होता है वो बस यही तीन स्टेप है, एक्सट्रैक्शन और आपका कटिंग और सेपरेटिंग। ये हम डायग्राम की मदद से और अच्छे से समझ सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर ये आपका डीएनए सैंपल है, ठीक है। सबसे पहले आपका एक्सट्रैक्शन हुआ। डीएनए एक्सट्रैक्शन का लेक्चर पड़ा है चैनल पर, आप जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ से आपका डीएनए एक्सट्रैक्ट हो गया। उसके बाद हम क्या करते हैं, डीएनए एक्सट्रैक्शन के बाद हम डीएनए को जो है फ्रेगमेंट्स में कट करवाते हैं with the help of restriction enzymes. Restriction enzyme से कट करवाने के बाद हम क्या करते हैं, ये सारे फ्रेगमेंट को सेपरेट करते हैं on the basis of their size.
जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस की मदद से। तो जो लॉन्ग डीएनए फ्रेगमेंट होंगे वो ज़्यादा दूर तक मूव नहीं करेंगे और जो शॉर्ट डीएनए फ्रेगमेंट होंगे वो आगे तक मूव कर जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका एक पैटर्न फॉर्म हो जाएगा इस तरीके से, आपने बहुत बार देखा होगा, ठीक है। अब उसके बाद नेक्स्ट क्या करेंगे, जब ये आपका जेल फॉर्म हो गया तो जेल को हम ट्रांसफ़र करेंगे नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन में। नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन में ट्रांसफ़र करेंगे। सदर्न ब्लॉटिंग आपने नाम सुना होगा। उसके बाद में हम इन्हें लेबल्ड प्रोब्स के साथ, प्रोब बेसिकली क्या होता है, जिन डीएनए पर लेबल लग जाता है, मतलब कोई आइडेंटिफिकेशन का टैग लग जाता है, उन डीएनए को हम क्या कहते हैं, प्रोब्स कहते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपने ये एक डीएनए है, ये एक डीएनए फ्रेगमेंट है, सपोज करिए ये एक, अ, डीएनए फ्रेगमेंट है, ठीक है, डबल स्टैंडर्ड है। आपने इसको जो है अनवाइंड करा दिया, अब ये दो फ्रेगमेंट्स हो गए और यहाँ पर आपने एक प्रोब के साथ इसको हाइब्रिडाइज करा दिया, मतलब ये इस वाले डीएनए को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, इसमें कोई टैग लगा हुआ है, कोई रेडियो एक्टिव टैग लगा है या फिर कुछ भी लगा है, इससे इसको आप जो है, अ, आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो अगर ये इसके साथ जुड़ा हुआ है तो अगर आप इसको आइडेंटिफाई करेंगे तो साथ-साथ ये भी आइडेंटिफाई हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए, अब आप एक्सरे परफॉर्म करते हैं तो आपको ये डीएनए फिंगरप्रिंट इस तरीके से मिल जाता है। यहाँ पर ये आपका डीएनए फिंगरप्रिंट हो गया। तो ये था basic step of DNA fingerprinting. ये देखिए, ये जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस का सेटअप है, इसकी मदद से आपका जो है फ्रेगमेंट फॉर्म होता है। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस पे एक अलग से डिटेल वीडियो बनाऊंगी मैं, जिसमें आपको हर एक स्टेप बताऊंगी और बहुत ही अच्छी तरीके से आपको पूरा जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस समझाऊंगी। तो बने रहिए चैनल पर और बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे जिस जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आपको पता चल जाए। ये देखिए, ये एक समरी है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की। यहाँ पर डीएनए लिया गया है सेल में, यहाँ पर डीएनए कट करवाया गया, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर जेल, अ, जो है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस परफॉर्म हुआ और यहाँ पे देखिए दो पैटर्न फॉर्म हो गए, ठीक है, डीएनए सेपरेट हो गया। उसके बाद में बैंड पैटर्न से मैच किया जाएगा सस्पेक्ट का और क्रिमिनल का। अगर दोनों मैच हो गया मतलब कि जो है स-, जिसके ऊपर आपको शक था वही क्रिमिनल भी है, और अगर नहीं मैच हुआ मतलब कि तो फिर वो दोनों पर्सन एक नहीं है। तो इस तरह से जो है क्रिमिनल सेक्टर में आपका डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का यूज़ होता है। ये देखिए, ये मोर अप्लाइड एग्जाम्पल है इसका। आप समझ लीजिए आपको क्राइम सीन से एक डीएनए सैंपल मिला, अब आपको दो लोगों पर शक है, एक सस्पेक्ट ए एक सस्पेक्ट बी। तो अब आप ये तीनों डीएनए को सबसे पहले क्या करेंगे, डीएनए का जो है पैटर्न फॉर्म करेंगे, मतलब कि उसको रिकॉग्निशन साइट्स पर कट करवाकर उनका अलग-अलग पैटर्न फॉर्म करवाएंगे इलेक्ट्रोफोरेसिस पे, और फिर उसके बाद में उसका निकाल लेंगे आप एक्सरे फिल्म पर। अब देखिए आप इसको मैच करिए तो जो ये, ये है क्रिमिनल का, इसे जूम करती हूँ मैं, ये है आपका क्रिमिनल का डीएनए फिंगरप्रिंट, ठीक है। यहाँ पर ये क्रिमिनल का डीएनए फिंगरप्रिंट है और आपके पास ये दो सस्पेक्ट्स हैं ए और बी। तो अब आप देखिए डीएनए फिंगरप्रिंट को देखकर बता सकते हैं कि ये दोनों तो सब में कॉमन है, लेकिन ये जो लास्ट वाला फ्रेगमेंट है ये सिर्फ सस्पेक्ट बी में प्रेजेंट है। इसका मतलब जो सस्पेक्ट बी है वो आपका क्रिमिनल है। इस तरह से आप डीएनए फिंगरप्रिंट्स को एक दूसरे के मैच करके बहुत सारी चीज़ें पता लगा सकते हैं। ये एक एग्जाम्पल है आपका पैटर्निटी टेस्ट का, ठीक है। तो ये मदर है मैरी, उनका जो चाइल्ड है वो है ये, और इन्हें दो लोगों पर शक है कि जो इनके फादर हो सकते हैं, बॉब एंड लैरी। तो आप इसे देखकर बता सकते हैं कि जो चाइल्ड है वो बॉब का जो है बेटा है या फिर लैरी का। तो सबसे पहले हम चाइल्ड का डीएनए फिंगरप्रिंट देखते हैं। ये फ्रेगमेंट आपको पहले मिलाना है किसमें, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, लेकिन ये मदर में है, ठीक है। तो फिर उसके बाद में चाइल्ड का जो सेकंड वाला फ्रेगमेंट है वो देखते हैं। ये फ्रेगमेंट लैरी में प्रेजेंट है बट बॉब में नहीं प्रेजेंट है, मदर में भी नहीं प्रेजेंट है। इसका मतलब लैरी में एक कॉमन हो गया। फिर नेक्स्ट देखते हैं, ये फ्रेगमेंट जो है ये लैरी में भी प्रेजेंट है, बॉब में भी प्रेजेंट है और मदर में नहीं प्रेजेंट है। मदर में नहीं प्रेजेंट होने का मतलब है कि मैटरनल डीएनए फ्रेगमेंट नहीं इनहेरिट किया गया है। तो जहाँ पर ये पैटर्नल में जिस फादर के मतलब जिस सस्पेक्ट पे मिलेगा वही उसका फादर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए तीनों में तो इसलिए हम कुछ नहीं कह सकते हैं, लेकिन लास्ट वाला देखते हैं। लास्ट वाला भी देखिए लैरी में है लेकिन बॉब में नहीं है। तो यहाँ पे दो सिमिलैरिटी मिल गई, इसका मतलब जो लैरी है वही इनका फादर है। तो इस तरह से आप डीएनए फिंगरप्रिंट की मदद से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट्स हैं या फिर आपको आंसर चाहिए अच्छे से लिखा हुआ तो आप प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताइए, तो हम आप लोग को प्रोवाइड कराएंगे। और आप Telegram channel को अभी ज्वाइन करिए, वहाँ पर आपको बहुत ही बेनिफिशियल चीज़ें दी जा रही हैं, बुक्स हैं, नोट्स हैं और अपडेट्स हैं, ठीक है। तो चैनल पर बने रहिए। Thank you very much. Keep learning, keep growing.